मित्रों, अगर आप 2022 की UPSC सिविल सर्विस एग्जाम को टारगेट कर रहे हैं तो उसमें General Studies में Mrunal Patel से Economy, Shubhra Ranjan IAS coaching centre के भूतपूर्व फैकल्टी ऋषिकेश दुधात सर से ज्योग्राफी, Vajiram की भूतपूर्व फैकल्टी हिमा बिंदु मैम से साइंस टेक्नोलॉजी, Vajiram के भूतपूर्व फैकल्टी आतिश माथुर से पॉलिटी, प्रतीक नायक से history, art and culture, Mudit Gupta से Current Affairs, इंटरनेशनल रिलेशन, मतलब अलग-अलग सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स द्वारा General Studies के प्रीलिम और mains के टॉपिक्स का कॉम्प्रिहेंसिव कवरेज, लाइव क्लासेस में PDF study material, weekly doubt resolution, weekly quiz, ranking, ये सबको मिलाकर Unacademy एक साल का बैच कोर्स लॉन्च कर रही है 17 मार्च से। रजिस्ट्रेशन लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है इफ़ यू आर इंटरेस्टेड, और चेकआउट के दौरान आप कूपन कोड यूज़ करें Mrunal dot O R G for extra discount. और इसके अलावा इस रविवार Unacademy का वो 60 क्वेश्चन वाली UPSC कॉम्बैट, जिसको मैं कहता हूँ पबजी कॉम्बैट, वो भी है, उसमें भी आप हिस्सा ले सकते हैं, जिसमें उसमें भी जो टॉप रैंक लाएंगे उन्हें 6 मंथ, 12 मंथ, 24 मंथ्स का पेड सब्सक्रिप्शन फ्री में दिया जाएगा। तो वो भी एक तरीका है इसको एंगेज करने का। और उसके अलावा सोमवार को अपनी Mrunal मंडे टेस्ट सीरीज़ जो कि फ्री में है, और हम लोग ये जो यहाँ पर डेली Current Affairs पढ़ रहे हैं उसकी प्रैक्टिस के लिए वहाँ पर 20 क्वेश्चन होंगे। तो अलग-अलग कार्यक्रम चल रहे हैं, अपनी ज़रूरत के हिसाब से आप इन सबको एनरोल कर सकते हैं। सबके रजिस्ट्रेशन लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हैं। खैर अभी मेन मुद्दे पर आते हैं। थर्टीन्थ मार्च शनिवार के इंडियन एक्सप्रेस में मुझे एग्जाम के लिए काम की चीज़ें क्या लगी। सबसे पहले पॉलिटी, डोमिसाइल बेस्ड रिजर्वेशन, स्थान आधारित आरक्षण, वो हमने कुछ दिन पहले देखा था, हरियाणा में बोला 75% रिजर्वेशन टू लोकल पीपल। अभी झारखंड सरकार भी ऐसा कुछ सोच रही है। कुल मिलाकर argument in favour and against वो तो सेम टू सेम ही रहेगा, तो ये तो एक लाइन की खबर है, आगे बढ़ो। पॉलिटी का ही नाम लिया तो दूसरे अलग-अलग पेज पर जितने समाचार एक साथ देख लेते हैं। Tamil Nadu State Elections, कुछ दिन पहले हमने देखा था कैसे अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टी ऑफर कर रही है कि हाउसवाइफ्स को, गृहिणियों को हर महीने 1000 रुपये, हर महीने 1500 रुपये भत्ता दिया जाएगा, कॉम्पेंसेशन और सैलरी। इसके बारे में इंडियन एक्सप्रेस में आज एक कॉलम में क्रिटिसिज्म दिया है, आलोचना क्या कि ये सब इलेक्टोरल पॉपुलिज्म है, सरकार के पास इतना पैसा नहीं है, कोरोना के चलते वैसे भी टैक्स में कलेक्शन कमी आई है, and more importantly it is diverting attention from the core issues. जो महिला श्रमिक हैं, वीमेन वर्कर्स, कहीं टेक्सटाइल इंडस्ट्री में, माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज में, हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री में काम करती हो, उसको मिनिमम वेजेस, न्यूनतम वेतन भी नहीं मिलता, सेक्सुअल हैरेसमेंट, यौन उत्पीड़न हो रहा है, सोशल सिक्योरिटी के नाम पर वो इंश्योरेंस, पेंशन, EPFO, ESIC के लाभ नहीं मिल रहे, and even in private sector, IT industry, service sector industry, upward mobility नहीं है। प्रमोशन में भले महिला में टैलेंट हो, लेकिन जो पुरुष होगा उसको पहले ज़्यादा ज़्यादा प्रमोशन देकर assistant मैनेजर से डिप्टी मैनेजर से जनरल मैनेजर बना देते हैं। तो ये सब मुद्दों से ध्यान हटाकर एक छोटी सी बात कि ये सब हाउसवाइफ को हम हज़ार रुपये देंगे, it is taking away the attention. दूसरा मुद्दा, तमिलनाडु और साउथ इंडिया में माइक्रो फाइनेंस कंपनी यानी लघु वित्त कंपनियां, एक प्रकार की एनबीएफसी कंपनी है, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी। इनका काम रहता है लाख सवा लाख रुपए तक की लोन गरीब परिवारों को देते हैं और उनके जो इंस्टॉलमेंट काफ़ी फ्लेक्सिबल होते हैं कि मान लीजिए हर महीने हज़ार रुपये देने हैं वापस, ऐसा नहीं किस्त चुकानी मान लीजिए हर हफ्ते बीस रुपये देना या ऐसा कुछ। करते करते काफ़ी सारी ऐसी micro finance company, gold loan company, उन सब का ऐसा माहौल फैल गया है कि काफ़ी सारी महिलाएं अपने बच्चे के स्कूल, कॉलेज, कोचिंग, एजुकेशन के लिए, फिर ये बच्चों की शादी ब्याह, बच्चा पैदा होता है फिर उसके जो अलग अलग धार्मिक क्रियाएं, इन सब के लिए बहुत सारा कर्ज लेके रखा है उन्होंने। तो उन कर्जे से उसको कैसे बचाए उसकी कोई बात नहीं। और तीसरा, ये साउथ इंडिया में द्रविडियन पॉलिटिक्स, जिसमें वेलफेयरिज्म का माहौल कि जहाँ पर बहुत कुछ चीज़ें सस्ते में या फ्री में दे देंगे, चाहे चावल देना हो, मिक्सचर ग्राइंडर देना हो, पता चले सामान्य रूप से ये जितना फ्री में दिया जाता है सरकार द्वारा, it is of very poor quality. ये मिक्सचर ग्राइंडर जो दिया जाए वो एक साल से ज़्यादा चलता नहीं, वो जानबूझकर कंपनियों ने ऐसा ही बनाया हो ताकि अगले इलेक्शन में वापस दिया जा सके, तो कंपनी को भी ऑर्डर मिले, सरकार को भी मौज रहे। तो पूरा ये जो करप्शन और पॉपुलिज्म का नेक्सस चल रहा है, it is not a healthy development for good governance. सुशासन के लिए ये अच्छी चीज़ें नहीं है। खैर ये सीधा mains में मुद्दा बनता नहीं कि तमिलनाडु के पॉलिटिक्स की आलोचना कीजिए या आकलन कीजिए। हावेवर जब आप इंटरव्यू स्टेज पे जाते हैं उस वक्त कुछ पॉलिटिक्स के बारे में या कुछ पूछा जाए महान केरला मॉडल के बारे में, तो ये सारे मुद्दे भी सोचने के विषय। और उसी तरह सपोज पॉलिटिकल साइंस या पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट है, तो वहाँ पर भी इस पर और ज़्यादा गौर करें आप ऑप्शनल सब्जेक्ट के क्वेश्चन पॉइंट ऑफ व्यू से। पॉलिटी में तीसरा मुद्दा है State Election Commission, राज्य का चुनाव आयोग, जिसकी जिम्मेदारी क्या होती है, वो सब पंचायत, नगर पालिका वगैरह के चुनाव कराएगा। अभी वैसे तो आर्टिकल 243 में लिखा है कि उसको सब इंडिपेंडेंस रहे और उसको नौकरी से नहीं निकाल सकते, except like the grounds of a जज ऑफ द हाई कोर्ट, ऐसी सब इंक्वायरी बिठाए और सब वोटिंग हो वगैरह वगैरह। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने पाया कि कई जगह पर राज्य सरकार अपना जो भी गवर्नमेंट ऑफिशियल हो, सरकारी अफसर को ही स्टेट इलेक्शन कमिश्नर बना देते हैं, तो फिर तो वो कोई स्वतंत्रता से काम करे वो थोड़ा मुश्किल लगता है, क्योंकि उसको वापस पता होगा कि ये मेरा यहाँ से वापस तबादला हो जाएगा, फिर मुझे अच्छे वाले डिपार्टमेंट में पोस्टिंग चाहिए, तो जो रूलिंग पार्टी बोल रही है वो मैं ऐसा करूँगा। So it has become a mockery of the constitution, संविधान का मजाक बना के रखा है। तो सुप्रीम कोर्ट ने सभी राज्यों को आदेश दिया है कि गवर्नमेंट ऑफिशियल को स्टेट इलेक्शन कमिश्नर नहीं बना सकते। पॉलिटी में चौथे समाचार हैं Places of Worship Special Provision Act 1991। वो उस ज़माने में जो बाबरी मस्जिद और अयोध्या में ये जो धार्मिक स्थान है वो हिंदू का है, मुस्लिमों का है, किसने किस पर एनक्रोचमेंट अतिक्रमण किया है, तो उसके बाबत बाकी सब जगहों पर भी ऐसी धमाल नहीं हो, उसके लिए कुछ कानून में कि ये तारीख से पहले या बाद में जो कब्जा किया होगा उसको मानेंगे नहीं मानेंगे टाइप की सब कुछ कानून बनी थी। अभी उस पर सुप्रीम कोर्ट में केस गया है कि वो कानून गलत है या सही है या कुछ, तो क्या हमने काम धंधा छोड़ के अभी पढ़ना है? जवाब है नहीं।
ये मुझे खास काम का नहीं लगता। पहला कारण, पॉलिटी और रिलीजियस अफेयर्स के रिलेटेड इसके अलावा और ज़्यादा हाई प्रोफाइल और इम्पोर्टेंट टाइप की चीज़ें हैं। फॉर एग्जांपल सबरीमाला में महिलाओं का प्रवेश, वो citizenship amendment act, farm laws, domicile based reservation से लेके बहुत सारी चीज़ें चल रही है। ये तो अभी फेडेड टॉपिक है, अभी इतनी हवा इसको मिली नहीं है। और जब कुछ जजमेंट आ भी जाए तो मुद्दा कुछ ऐसा है कि वो UPSC एग्जामिनर कुछ चीज़ों में दे अवॉइड दोज थिंग्स. तो इसकी समीक्षा कीजिए और अयोध्या मंदिर और बाबरी मस्जिद और ये कानून सही है गलत है, वो प्रीलिम या मेन पॉइंट व्यू से कोई ज़ोरदार चीज़ बनती नहीं। और वैसे भी फाइनल जजमेंट आने दो तो कुछ एक दो लाइन में तैयार करेंगे, अभी तो केस चल रहा है, we should not waste time in that. खैर, तो पॉलिटी के ये समाचार। अभी पेज वन पे इंटरनेशनल रिलेशन, कल क्वाड समूह की वर्चुअल समिट हुई थी। क्वाड मतलब क्या, यूएसए, ऑस्ट्रेलिया, जापान, इंडिया। ये समिट के आउटकम क्या रहे? तीन ग्रुप बनाए गए हैं। पहला क्रिटिकल एंड इमर्जिंग टेक्नोलॉजी का ग्रुप, तो हो सकता है उसमें ये five G technology, blockchain technology वगैरह की मदद से कुछ जोरदार काम करेंगे। दूसरा है क्वाड क्लाइमेट वर्किंग ग्रुप, तो जलवायु परिवर्तन, ग्लोबल वार्मिंग के खिलाफ काम करेंगे। और तीसरा है कोविड वैक्सीन एक्सपर्ट ग्रुप, ये तीसरा कोविड वैक्सीन वाली चीज़ काम की है। ये तय हुआ है कि अमेरिका की जॉनसन एंड जॉनसन और दूसरी सब कंपनियों की वैक्सीन, वो लोग उसकी सब हमें फॉर्मूला देंगे और उस हिसाब से वो सारी मैन्युफैक्चरिंग भारत की फैक्ट्री में की जाए, एक बात। और उसके लिए भारत की सब फैक्ट्रियों ने भी जो भी इक्विपमेंट या रॉ मटेरियल खरीदना होगा तो जापान सरकार उसके लिए उन्हें फंडिंग, लोन, सब्सिडी सब दे और ये पूरी वैक्सीन्स बनाकर एक्सपोर्ट करनी होगी, उसमें ऑस्ट्रेलिया लॉजिस्टिक सपोर्ट प्रोवाइड करे, आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन, सप्लाई चेन मैनेजमेंट, वो सब ऑस्ट्रेलिया देखे। और ऐसा करके टारगेट है कि 2022 के अंत तक एक बिलियन कोविड वैक्सीन हमने दुनिया में सप्लाई करनी है। सेपरेटली इसी क्वाड वर्चुअल समिट में चीन को तंज कसा गया, उसको खरी खोटी सुनाई गई, veiled references to China as a belligerent, मतलब कि चीन एक लड़ाकू है। साफ साफ तो ऐसा नहीं कहा लेकिन इनडायरेक्टली सुना दिया कि Quad group wants free and open Indo Pacific region unconstrained by coercion, दाग धमकी बल प्रयोग न हो रहा हो ऐसा मुक्त और खुला हिंद प्रशांत इलाका हमको चाहिए। मतलब ये जो चीन तिब्बत में, हांगकांग में, ताइवान में करने की कोशिश कर रहा है उसकी हम निंदा करते हैं। और साथ ही साथ ये भी तय हुआ कि इंग्लैंड में जी सेवन समिट होने वाली है, इटाली में जी ट्वेंटी समिट होने वाली है, वहाँ पर ये क्वाड ग्रुप लीडर शायद फिजिकल रूबरू जाएंगे तो आपस में वहाँ पर भी मिलेंगे, ऐसा तय हुआ है। पेज वन पे तीसरे समाचार है Economy से, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस यानी एनएसओ, जो कि ministry of statistics and programme implementation के नीचे की संस्था है। अभी मित्रों ये तो हर महीने बैठ के index of industrial production IIP का डेटा, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, उपभोक्ता मूल्य सूचकांक की महंगाई कितनी बढ़ी है उसका डेटा, तो भाई उनको सैलरी मिलती है तो हर महीने वो तो निकालेंगे, तो हमने क्या काम धंधा छोड़ के उसको हर महीने पढ़ने बैठना है? नहीं, ओवरऑल ट्रेंड पता होना चाहिए। अभी कुछ दिनों पहले उन्होंने बोला था कि क्वार्टर थ्री में रिकवरी आई और मे बी zero point four percent G D P growth quarterly rate पे दिखता है और घी दूध की नदियाँ बह रही हैं। तो अभी वो खुद उस रिपोर्ट को काउंटर कर रहे हैं कि पता चला इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन, जिससे हमको पता चलता है कितना मैन्युफैक्चरिंग बढ़ा है, तो वो उत्पादन तो कम हुआ है। कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, महंगाई, तो वो भी बढ़ी है, इंक्रीज हुई है। उत्पादन कम हो रहा है, महंगाई बढ़ रही है, तो वो जो क्वार्टर थ्री वाली रिकवरी में घी दूध की नदियाँ बह रही है वो सब शॉर्ट लिव्ड विवेक मुशरान टाइप का वन हिट वंडर ही था। एनीवेज नॉट इंपॉर्टेंट, पूरा इसको और डेवलप होने दो, पूरे साल में क्या ट्रेंड चलता है वो देखना चाहिए Economic Survey से। आगे बढ़ते हैं page two three four five six seven में आज कुछ काम का नहीं, या तो वो दांडी यात्रा का उद्घाटन करना था उसकी बहुत सारी खबरें हैं, या फिर बड़े बड़े एडवर्टाइजमेंट है। Page eight column left side के दो दो पैराग्राफ के छोटे कॉलम में कि नागपुर कोरोना केस के मामले में गौथम सिटी क्यों बन रहा है और उसमें हमने क्या करना चाहिए, भाई वो सब जीनेरिक मुद्दे ऐसे ही लिख सकते हैं। दूसरा मुद्दा है कि कोरोना में राज्य सरकारों की टैक्स इनकम कम हुई है और फिर वो अपने स्टेट गवर्नमेंट के Budget बना रहे हैं, उसमें ज़्यादा फोक, फोकस वो करते हैं कि वेलफेयरिज्म के नाम पे गरीबों को सीधा ही पेंशन में, सब्सिडी में, फ्री फूड, ये सब में पैसा दिया जाए, और कैपिटल एक्सपेंडिचर के नाम पे नया रोड, बिल्डिंग, हॉस्पिटल बनाएंगे, उसमें कम खर्चे हो रहे हैं। और ऐसी शॉर्ट साइटेडनेस क्यों होगी, क्योंकि चुनाव आ रहे हैं तो वो जल्दी ये जैसे तमिलनाडु में पार्टियां बोल रही कि एक एक हज़ार रुपये हाउस वाइफ को देंगे, लेकिन ऐसी ये शॉर्ट साइटेडनेस भविष्य में Economy को नुकसान करेगी वगैरह। तो ये भी तो कॉमन मुद्दे ऐसे ही हम लिख सकते हैं, पढ़ के कुछ नया जानने को नहीं। तीसरी छोटी कॉलम है छोटी बहू मेगन मार्केल कभी खुशी कभी गम, जो हमारे लिए काम की नहीं। बड़े कॉलम में ये तमिलनाडु की पॉलिटिक्स और महिला सशक्तिकरण, वो हमने शुरुआत में देख लिया। दूसरा कॉलम है ये नेटफ्लिक्स पे कोई बॉम्बे बेगम नाम की वेब सीरीज़ आई है, तो उसमें सब me too, work place sexual harassment की बात है, लेकिन नया जानने को कुछ नहीं, जो हमने पहले ही वो एम जे अकबर वाले केस में पढ़ नहीं लिया। आगे बढ़ते हैं पेज नाइन। दुष्यंत चौटाला जो हरियाणा के डेप्यूटी सीएम है, उन्होंने कॉलम लिखी है कि हरियाणा ने ये जो 75 परसेंट डोमिसाइल बेस्ड रिजर्वेशन दिया वो क्यों सही है। उसके फेवर के आर्गुमेंट वो तो वैसे भी लिख सकते हैं, ये सब गरीब कल्याण और लोकल लोगों का उत्थान हो जाए। और हरियाणा ऐसा पहला राज्य नहीं है, इससे पहले भी आंध्र प्रदेश और दूसरे कई राज्यों ने ऐसा काम किया वगैरह, तो वो तो हमने पढ़ लिया था। आगे बढ़ो। फिर दूसरी कॉलम में Prateek Dutta, foreign direct investment, विदेशी प्रत्यक्ष निवेश के बारे में। फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट का मतलब क्या है, कोई फॉरेन एंटिटी भारत की कोई एक कंपनी में more than ten percent share holding खरीदे तो वो जितना पैसा है उसको हम कहते हैं एफडीआई का पैसा है। 2020 कोरोना में क्योंकि भारत की ज़्यादातर कंपनियां चौपट हो रही थी, नुकसानी में चल रही थी, ऐसी सिचुएशन में चीन की कंपनियां भारत की कंपनियों को खरीद न ले एफडीआई के नाम पर, क्योंकि भारत की कंपनियां डेस्परेट होंगी, लोन का कर्जा नहीं चुका रहे, पीछे पेंडिंग बाकी है पेमेंट या एक्स वाई जेड, तो वो सस्ते में भी अपनी कंपनी के शेयर्स या ओनरशिप धीरे धीरे चीन को दे दे। ऐसा न हो इसलिए भारत सरकार ने कुछ रिस्ट्रिक्शन डाले थे कि चाइना से एफडीआई आ रहा है, उसका पहला गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से अनुमति लेनी होगी वगैरह, to prevent opportunistic take over of Indian companies. अभी 2021 में Economy वापस रिकवर हो रही है, कंपनी वाले बोल रहे हैं बैंक हमें बड़ा लोन दे नहीं रहे, तो सरकार सोच रही है ये सब रिलैक्स करते हैं, चीन की एफडीआई को भी आने देते हैं। लेकिन ऐसा किया तो उसमें क्या डेंजर हो सकते हैं? तो कॉमन सेंस की बात है, चीन की कंपनियां भारत की कंपनियों की मालिक बन जाएंगी तो फिर वो सब ऐसे मैन्युफैक्चरिंग डिज़ाइन डेवलपमेंट कॉन्ट्रैक्ट बनवा देंगी कि जिसमें भारत ने, भारत की इन कंपनियों ने चीन में बना ही रॉ मटेरियल, इंटरमीडिएट गुड्स उसे यूज़ करना पड़े। दूसरा, वो अपने सीक्रेट एजेंट जासूसी करने के लिए कंपनी के सीनियर मैनेजमेंट में लगा दें। तीसरा, सपोज ऐसी कोई इंडियन कंपनी जो इंडियन आर्मी को कुछ कम्युनिकेशन डिवाइसेस, इक्विपमेंट सप्लाई कर रही हो तो उसमें वो कोई मालवेयर, सर्वेलेंस कोड डाल दें। तो ये सब का सोल्यूशन क्या है? ऑस्ट्रेलिया और कनाडा की सरकारों ने भी एफडीआई के कानून कुछ बनाए हैं, लेकिन उसमें यह है कि नेशनल सिक्योरिटी के लिए रिस्ट्रिक्शन डाले जा सकते हैं। वैसे भारत में भी 1999 में foreign exchange management act, FEMA act है, उसमें कुछ बातें हैं, लेकिन अभी वो वेग स्वरूप में स्पष्ट रूप से ये सब के क्लियर कट गाइडलाइंस नहीं है, तो और ज़्यादा कानून को बेहतर करने की ज़रूरत। वैसे इसमें नया जानने लायक कुछ नहीं, लेकिन depending on the context of the question mains paper 3 में या mains paper 2 international relation में फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट और उसके साथ अपॉर्चुनिटी चैलेंजेस में यही सब बोल बचन कर सकते हैं। तीसरा कॉलम है अपूर्वानंद दिल्ली का देशभक्ति Budget, जहां पर 45 करोड़ रुपीस देकर 500 झंडे लगाए जाएंगे और लोगों में राष्ट्रभक्ति बढ़ेगी। तो मतलब वो सब एक प्रकार से बीजेपी की मेजोरिटेरियन पॉलिटिक्स को कॉपी किया जा रहा है और ये सब डेमोक्रेसी में कैसे जोखिम है वगैरह की कुछ बातें एग्जाम के लिए बहुत काम की नहीं। आगे बढ़ो, पेज 10 Explained Series में आज कुछ काम का नहीं। एक तो बड़ी Explained Series है कि महाराष्ट्र में कोरोना केस क्यों बढ़ रहे हैं, लेकिन उसमें उन्होंने खुद लिखा है नो क्लियर रीज़न, उनको खुद पता नहीं कि इसका असल में कारण क्या है, तो पता नहीं तो इतनी 5000 वर्ड की क्यों आपने आर्टिकल बनाई है। एक ग्राफ देकर भी तो एक लाइन में लिख सकते हैं कि हमको पता नहीं लेकिन केस बढ़ रहे हैं। दूसरी Explained Series है गांधी जी की दांडी मार्च, तो भाई वो तो आपने सब पढ़ के रखना चाहिए। प्रीलिम के लिए स्पेक्ट्रम की हिस्ट्री बुक से और mains के लिए प्लासी टू पार्टीशन वो वाली किताब से। अगर कोई ऐसा कैंडिडेट है कि नहीं अब यहाँ पर आया तो मैं पढ़ने बैठूंगा, तो फिर वो उसकी तैयारी रिएक्शनरी अप्रोच, कोई घटना हो तो मैं तैयार करूँ, that is not the right way to prepare. फिर एक Explained Series है 2001 FO32 नाम का एक एस्ट्रॉयड पृथ्वी के एकदम करीब से जाएगा और उसका हम अध्ययन कर पाएंगे वगैरह, एग्जाम के लिए काम का नहीं। मित्रों कोई एस्ट्रॉयड का कोई जोरदार नाम हो, फैंसी नेम, तब तैयार करें। ऐसे टेक्निकल नाम हो 2001 F032, भाई पिछले 10-12 साल में ऐसे कई चीज़ें आई हैं गई हैं, कुछ पूछा नहीं UPSC ने, फैंसी नाम बनने दो। जैसे मेरे ख्याल से वो एस्ट्रॉयड रायकू या रायगू कुछ था, उस पर जापान ने मेरे ख्याल से हाईबूसा या कुछ ऐसा स्पेसक्राफ्ट भेजा था और उसके सैंपल लिए, तो वो एक फैंसी नाम था, तो हमें तैयार करना है। ऐसे कई बार द हिंदू में भी आता है ये वाला डायनासोर और वो कोई आदि मानव मिला, तो फैंसी नाम हो तो तैयार करना चाहिए, फिर 2001 F032 हो तो नहीं करना है।
तीसरी Explained Series वो Places of Worship एक्ट तो मैंने आपको आगे बताया वो अभी क्यों काम का नहीं। पेज इलेवन पॉलिटिक्स के समाचार, और उसमें वही सुप्रीम कोर्ट ने कहा State Election Commission में गवर्नमेंट एम्प्लॉय को नहीं रख सकते, वो हमने पढ़ लिया, आगे बढ़ो। Page twelve ministry of home affairs ने नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स को कहा है कि म्यांमार में जो धमाल जारी है उसके चलते बहुत सारे इमिग्रेंट्स वहाँ से भारत में घुसने की कोशिश करें तो उसे आप रोकिए। तो भाई वो तो कॉमन सेंस की बात है, उसमें आप पढ़ के और ज्ञान अर्जित करने का कोई मतलब नहीं। पेज थर्टीन वेस्ट बंगाल और सब इलेक्शन की बातें काम की नहीं। पेज फोर्टीन वर्ल्ड न्यूज़ में Economy रिलेटेड चीज़ Non-Fungible Token समझते हैं। फंजिबल मतलब मित्रों ऐसी चीज़ जिसको हम डिवाइड कर सके और किसी और के साथ प्रपोर्शन में एक्सचेंज कर सके without any problems. For example दो हज़ार रुपये का नोट हो तो क्या अब हम उसके टुकड़े कर सकते हैं? टुकड़े मतलब कैंची लेके उसको काटना है ऐसा नहीं, पर टुकड़े थियोरेटिकल सेंस में कैसे कि सौ सौ रुपये के बीस नोट आप दे दो तो आपस में एक्सचेंज कर सकते हैं। हाँ, टू थाउजेंड रुपये का एक नोट से आप जो चीज़ खरीद सकते हैं, क्या सौ रुपये के बीस नोट देकर वही चीज़ खरीद सकते हैं? हाँ। तो यानी currency notes are fungible in nature, अदला बदली हो सकती। उसी प्रकार बिटकॉइन जो एक क्रिप्टो करेंसी है उसके क्या टुकड़े कर सकते हैं? हाँ। जैसे हम एक रुपये को डिवाइड कर सकते हैं सौ पैसे में, उसी तरह एक बिटकॉइन को हम लोग डिवाइड कर सकते हैं सतोशी यूनिट में, टेन रेस टू एट, दस के ऊपर एट पावर हो, इतने यूनिट उसमें से सतोशी हम डिवाइड कर सकते हैं। तो रुपये से छोटा पैसा, उसी तरह बिटकॉइन से छोटा सतोशी, और वो आपस में एक्सचेंजेबल हैं। हाँ, बिटकॉइन टू सतोशी, तो वो भी चीज़ फंजिबल है, क्रिप्टो करेंसी अपने आप में फंजिबल है। लेकिन अभी एक नया तमाशा चल रहा है, that is non fungible token यानी NFT. असल में कोई डिजिटल फाइल हो, जैसे फोटो फाइल जेपीईजी एक्सटेंशन वाली, एनिमेटेड इमेज मतलब जी I F E extension वाली, या म्यूज़िक फाइल एम पी थ्री वगैरह, और उसे हम ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी की मदद से स्टोर करें और उसके साथ कुछ आईडी टैग लगा दें कि अभी इसका मालिक मिस्टर ए है और फिर ये तारीख को वो मिस्टर बी को बेचे, तो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी में वो चीज़ भी लिख दी जाए कि अब से ये मिस्टर बी इसका मालिक है वगैरह। तो जैसे ज़मीन के कागजात होते हैं कि पहले इसका था फिर इसका है, उसी तरह इसका पूरा एक रिकॉर्ड चलता रहे। तो ऐसी जो फाइल बने उसे हम कहें Non-Fungible Token. तो नॉन फंजिबल कैसे? नॉन फंजिबल मतलब इसकी आपस में अदला बदली करना मुश्किल है। जैसे 2000 के नोट में 500 के चार नोट बना सकते हैं, एक्सचेंज कर सकते हैं, इधर ऐसा संभव नहीं। सपोज़ वो अब्बा हारमोनियम खाते थे, वो वो वाली जो वीडियो फाइल या जीआईएफ या फोटो फाइल हो, उसको मैं कहूँ एक NFT उसका टोकन बनाओ और मेरे लिए उसका मूल्य वो मान लीजिए दस रुपये, और सामने दूसरा ऐसा ही फाइल है, वो पीछे देखो वो बच्चा मेरा मामू तो नहीं है वगैरह, तो वो जो गोलू मोलू किड है उसकी हम दूसरी ऐसी मीम फाइल उसको Non-Fungible Token के रूप में ट्रेड करें और मेरे लिए शायद उसका मूल्य हो सकता है सौ रुपये, लेकिन इन दोनों को आपस में हम एक्सचेंज नहीं कर सकते। They are not the same thing, they can not be divided and traded, और वो अपने आप में ही उसका जो भी मूल्य है वो है, वो मतलब कॉइन करेंसी जैसी चीज़ नहीं है, because their values will be different to different person depending on sentiments, so they are non fungible. तो ऐसे Non-Fungible Token बनाकर उसका ऑक्शनिंग, नीलामी करने का एक मास्ट हिस्टेरिया यानी सामूहिक पागलपन चल रहा है। जैसे कोई ऐसी मीम फाइल हो, जी I F file हो, म्यूज़िक फाइल हो, लोग मिलियंस ऑफ डॉलर उसको कन्वर्ट करके इथेरम नाम की क्रिप्टो करेंसी खरीदते हैं और उसकी मदद से ऐसे सब फाइल अलग-अलग डिजिटल आर्टिस्ट से खरीद रहे हैं। तो इसके फ़ायदे क्या और नुकसान क्या है? सबसे पहले एप्लीकेशन, मल्टीमीडिया क्रिएटर्स जो ये एडोब फोटोशॉप और दूसरे जो भी चीज़ें उसमें अपने कुछ design creations, audio, video, poster वगैरह बनाते होंगे, उसको किसी को बेचना चाहते हैं तो उसका पूरा सर्टिफिकेट ऑफ ऑथेंटिसिटी, प्लेजरिज्म, वो सबको चेक कर सकते हैं। क्योंकि जैसे ज़मीन के खरीद बिक्री के डॉक्यूमेंट में सब लिखा हो, ये वाले ब्लॉक नंबर में ये वाला प्लॉट नंबर है, उसमें ये वाला मालिक था, अब ये है, ऐसी सब इसमें ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी की मदद से आप इंफॉर्मेशन ऐड कर सकते हैं। So it will help them. दूसरा, वीडियो गेम इंडस्ट्री में फ़ायदा। आजकल कई सारे मल्टीप्लेयर गेम ऐसे होते हैं कि आप उसमें पचास घंटे खेलते रहो, दुश्मनों को मारते रहो, तो फिर वो जो मरा दुश्मन है उसमें से आप हथियार उसका या आर्मर ले सकते हैं और उसमें फिर उसे आप यूज़ करो और ज़्यादा डैमेज हो। तो ऐसे जो भी लेजेंडरी वेपन आर्मर, मतलब एक प्रकार की क्या है, डिजिटल कोड होगा, वो डिजिटल एसेट है, फिर उसे आप Non-Fungible Token में कन्वर्ट कर दो और किसी और प्लेयर को आप बेच सकते हो जिसके पास पचास घंटे खेलने को नहीं, लेकिन उसको वो वो जोरदार टाइप की मशीन गन चाहिए पबजी में, then it can be traded. तीसरा हो सकता है concert ticket, patent document, digital certificate, जो भी चीज़ पेपर डॉक्यूमेंट में स्टोर करते थे उसे ऐसे डिजिटल स्वरूप में हम लोग इस्तेमाल करें तो पेपरलेस एडमिनिस्ट्रेशन में मदद कर सकता है। तो मतलब ये तो बहुत फ़ायदे की चीज़ लगती है, लेकिन सामने बहुत सारी चुनौतियाँ भी हैं। पहला, 2017 से ये पागलपन शुरू हुआ था, 2021 में बहुत ज़्यादा प्राइस बढ़ गया है कि लोग एक जेपीजी इमेज फाइल को 69 मिलियन डॉलर में ख़रीद रहे हैं। तो विशेषज्ञों का मानना है कि ये सब सस्टेन नहीं करेगा जिन लोगों ने इतना सारा पैसा इसमें इन्वेस्ट किया ये सब, क्योंकि बैक एंड में क्या है, गोल्ड है, सिल्वर है, क्या है, कुछ नहीं, बस ऐसे ही पागलपन में इतना सारी बोलियां लगाकर फाइलें खरीदी जा रही हैं। दूसरा, मनी लॉन्ड्रिंग, टेरर फाइनेंस में भी इसका दुरुपयोग हो सकता है। आप पहले डॉलर कन्वर्ट करके कुछ बिटकॉइन या इथेरम करेंसी खरीदो और फिर उसकी मदद से ऐसी कोई एक फ़ाइल खरीदो, फिर सामने किसी को दो, वो किसी को बेचे, एंड अल्टीमेटली आपस में सब लोग मिले ही हों और असल में ब्लैक मनी को वाइट करने की सब चाल या आतंकी वित्त पोषण, उसमें दुरुपयोग हो सकता है। तीसरा, ये पूरी चीज़ उसे हम कंप्यूटर में स्टोर कर रहे हैं, तो एक तरफ आप कहें पेपरलेस है तो पेड़ पेड़ कम कटेंगे, एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन, लेकिन सामने वो ट्वेंटी फोर बाई सेवन आपने सब कंप्यूटर भी नेटवर्क में कहीं ना कहीं उसको कंप्यूटेशन होता रहेगा इस चीज़ का, तो उस हिसाब से जितनी बिजली खर्च होती है, पता चला एक एक Non-Fungible Token के ट्रांजैक्शन में जितनी बिजली खर्च होती है पूरे दुनिया के सब अलग अलग कंप्यूटर सर्वर में, उससे एक महीने तक आप घर की बिजली चला सकते हैं। तो सोचो इतनी सारी इलेक्ट्रिसिटी जो यूज़ हुई उसके लिए कोयला जलाया होगा तो कितना, because coal based thermal power plant से बिजली बनाई हो तो कितना carbon dioxide emission. So those are the challenges. तो जानने लायक जो चीज़ें थी कुल मिलाकर हमने देख ली। अभी इसमें 500 बार और भी चीज़ें हैं तो क्या पढ़ने बैठेंगे भाई, सिवाय के कुछ नया गवर्नमेंट नियम बना दे, कोई बहुत बड़ी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन कुछ बोल दे तो देखेंगे, otherwise will not waste time. मित्रों Economy हम देख रहे हैं तो और भी समाचार देख लेते हैं। गिग वर्कर या Platform Workers मतलब क्या, ये स्विगी जोमेटो उबेर के जो डिलीवरी बॉय और ड्राइवर होते हैं, तो कंपनी कॉन्ट्रैक्ट में साफ साफ लिखती है you are not our employees, you are independent contractor, हम आपसे सेवा खरीद रहे हैं, आप हमारे कर्मचारी नहीं है। ऐसा क्यों लिखवाते होंगे? क्योंकि अगर ऐसा बोल दे कि you are our employee तो उस हिसाब से E P F O, E S I C ये सब योजनाओं में कंपलसरीली कंपनी के मालिक ने अपने पॉकेट से कुछ पैसा देना होगा और ये वर्कर का कुछ सैलरी का पैसा काट के उधर डालना होगा और फिर उसकी मदद से ई पी एफ ओ वाला उसका सब प्रोविडेंट फंड पेंशन वगैरह देखे और ई एस आई सी वो उसे हेल्थ इंश्योरेंस और फ्री में मेडिकल हॉस्पिटल की सेवाएं दें। उससे बचने के लिए ये तमाशे होते हैं। तो सरकार ने पिछले साल जो सोशल सिक्योरिटी कोड नाम का कानून पास किया उसको अभी लागू करने वाले हैं। तो सरकार सोच रही है कि क्यों ना कुछ ऐसा किया जाए कि ये सभी कंपनियों ने, स्विगी जोमेटो उबेर टाइप कंपनियों ने पूरे साल में जितना पैसा कमाते हैं टर्नओवर उसका एक्स परसेंट, या फिर कि ये ऐसे कॉन्ट्रैक्टर डिलीवरी बॉय वगैरह को जितना पेमेंट देखते हैं उसका कुछ वाई परसेंट, उतना पैसा कंपलसरीली ये सब E P F O E S I C वगैरह में कंट्रीब्यूट करना पड़े और उसकी मदद से ये सभी गिग वर्कर Platform Workers को हम ये जो भी पेंशन प्रोविडेंट इंश्योरेंस की सेवा दे सके। हालांकि ये अभी लागू होना बाकी है, but this is what government is thinking. इसके अलावा Economy के नाम पर जितने तमाशे चल रहे हैं कुछ काम का नहीं आज के न्यूज़पेपर में। कल याद करो SEBI ने 81 बॉन्ड में म्यूचुअल फंड कितना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं उस पर रिस्ट्रिक्शन डाली, तो आज फाइनेंस मिनिस्ट्री ने SEBI को कहा कि आप उस पर पुनः विचार कीजिए, इसको हटा दीजिए, वरना म्यूचुअल फंड वाले 81 बॉन्ड नहीं खरीदेंगे तो सरकारी बैंक वाले बासेल थ्री रिकैपिटलाइजेशन के लिए पैसा कैसे लाएंगे वगैरह। भाई ये एटी वन बॉन्ड क्या है उसका बेसिक पिछले साल की विन ट्वेंटी सीरीज़ में पूरी फ्री लेक्चर सीरीज जो चली थी Economy में उसमें पढ़ लिया है, देख लो, हर बार इसमें घुस नहीं जाना है। अभी पेज 14 वर्ल्ड न्यूज़ में और क्या क्या है। एक तो एनवायरनमेंट के समाचार कि अमेरिका की फिलाडेल्फिया सिटी ने तय किया है कि स्काई स्क्रेपर बड़ी बड़ी जो बिल्डिंग होती है उसमें रात को लाइट डीम कर देंगे, धीमी कर देंगे, ताकि माइग्रेटरी बर्ड्स जो जाते हैं रात में बहुत ज़्यादा उजाला हो और एक दूसरे के ग्लास बिल्डिंग पर रिफ्लेक्शन आता हो तो वो डिसोरिएंटेड हो जाते हैं और इमारतों से टकरा जाते हैं, मर जाते हैं। तो अर्बनाइजेशन प्रॉब्लम एंड रेमेडीज़ अपना मेंस पेपर वन का मुद्दा। तो ट्रैफिक कंजेशन और पॉल्यूशन और गंदगी और ये सब मनुष्यों की आपने चिंता कर ली, उसके बाद एक आध मुद्दा ये भी लिखना चाहिए कि रात को ये सब लाइट को थोड़ा डीम किया जाए ताकि न सिर्फ पक्षियों को राहत रहे बट इवन नॉक्चर्नल एनिमल्स, निशाचर प्राणी जो रात में शिकार करने के लिए या निकलते हैं वो भी इतने बहुत सारे लाइट के चलते वो सही से जजमेंट नहीं ले पाते, उनकी पूरी जीवनचर्या है उसमें डिस्ट्रप्शन आते हैं, तो रात को लाइट थोड़े कम करने चाहिए। अमेरिका का ही नाम लिया है तो Attitude Towards Women, महिलाओं के प्रति रवैया, ये अपना एथिक्स पेपर फोर का मामला। पता चला अमेरिका में एक फॉक्स न्यूज़ चैनल है, उसके एंकर ने प्रेग्नेंट वीमेन अमेरिकन सोल्जर्स के कुछ फ़ोटो दिखाए और ऐसी डिबेट शुरू की कि देखो अमेरिका की आर्मी में तो महिला सोल्जर बढ़ रहे हैं और ये तो प्रेगनेंसी के नाम पर ये तो लंबी लंबी छुट्टियों पे चले जाते हैं और फिर रशिया और चाइना ने अटैक किया तो हमारी अमेरिकन आर्मी हार जाएगी, ये सब अपने देश को कमज़ोर कर रहा है वगैरह वगैरह। तो वैसे अमेरिकन सरकार ने इसका विरोध किया, लेकिन इसमें से सबक क्या है? सबक ये है कि अमेरिका जैसा देश जहाँ पर बहुत होशियारी मारते हैं कि बहुत एजुकेशन है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट है, तो महिलाओं के प्रति घृणा वाला रवैया यानी मिसोजिनी वो वहाँ पर नहीं होना चाहिए, लेकिन है। So it shows that education and economic development alone is not an antidote to misogyny. जहर का ये केवल शिक्षा और केवल आर्थिक विकास उस जहर का महिलाओं के प्रति ये जो जहर है दिमाग में उसका इलाज नहीं है। मतलब मोर थिंग्स रिक्वायर्ड कि सामान्य एजुकेशन नहीं, वैल्यू एजुकेशन होना चाहिए, role of society, X Y Z thing. इसके अलावा वर्ल्ड न्यूज़ में जापान वालों ने म्यांमार का सैटेलाइट उसको इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में कब्जे कर लिया है क्योंकि मार-, म्यांमार में प्रचंड धमाल जाए। भाई कोई फेमस उसमें से नाम हो, कुछ बढ़ के आने दो फिर देखेंगे। वर्ल्ड न्यूज़ में आज कुछ डेथ जो कि एग्ज़ाम के लिए काम किए। लू ऑटन जिन्होंने कैसेट टेप का आविष्कार किया था, नेदरलैंड से बिलोंग करते थे, उनका देहांत। दूसरा है गुडविल ज्वेलिथिनी, ये एक जुलू राजा थे जिन्होंने साउथ अफ्रीका में भारतीय समुदाय और जुलू समुदाय के बीच सौहार्द के लिए काम किया था। तीसरा Indian painter V S Gaitonde, उन्होंने 1961 में एक पेंटिंग बनाई थी जिसका वैसे कुछ नाम नहीं रखा था, लेकिन उसकी नीलामी हुई 5.5 मिलियन डॉलर में, 40 करोड़ रुपए के आसपास, जो कि किसी इंडियन आर्टिस्ट को सबसे ज़्यादा रकम हुई हो। फिर गुरदीप सिंह, तो पाकिस्तानी राज्यसभा में पगड़ी पहनने वाले सिख ऐसे वो पहले चुन कर गए हैं। हाँ, तो ये सब ऐसे कुछ पर्सन इन न्यूज़ हैं जो थोड़े नॉन आई एस एग्जाम के लिए काम के दिखते हैं। पेज 15 Economy में काम की चीज़ हमने देख ली, बाकी सब जो चल रहा है ball by ball commentary not important, share बाजार कम ज़्यादा हुआ, बैंकों में हड़ताल होने वाली है वगैरह वगैरह। पेज 16 Sports, बहुत सारे लोग हॉबी में लिख देते हैं Sports. भाई पहले तो आप जब समझिए UPSC का फॉर्म 3 बार भरना होता है, पहला प्रीलिम का फॉर्म भरा, फिर प्रीलिम पास करोगे तो डिटेल एप्लीकेशन फॉर्म वो mains एग्जाम के लिए भरोगे, फिर mains पास होगा तो डिटेल एप्लीकेशन फॉर्म का पार्ट 3, उसमें वो सब सर्विस कैडर प्रेफरेंस का वो भरना पड़ेगा इंटरव्यू से पहले। तो जब भी जहाँ पर कॉलम में आप लिख रहे हैं हॉबी, तो कुछ स्पेसिफिक हॉबी लिखनी चाहिए अगर लिख रहे हैं तो। Sports तो जनरल हो गई, Sports मतलब उसमें क्या स्पेसिफिक, क्रिकेट देखते हो, फुटबॉल देखते हो, otherwise you write sports as a general hobby तो वो तो कुछ भी आपको पूछना शुरू कर सकते हैं। उसी तरह कुछ लोग, लोग लिखते हैं रीडिंग, पर रीडिंग तो स्पेसिफिक बोलो ना, क्या reading fiction, non fiction, crime story, detective novels. आप जितना स्पेसिफिक लिखेंगे तो आपने कम तैयारी करके इंटरव्यू में जाना होगा। खैर मुद्दा है Sports. Sports में हम बात करें football, basketball, field hockey, softball, beach volleyball, handball, ये सबको कहा जाता है बिग बॉल टूर्नामेंट। पता चला इसमें चीन की महिलाएँ बहुत सारे मेडल जीतती हैं, लेकिन चीन के पुरुष टीम वो तो टोक्यो ओलंपिक के वो प्री क्वालिफाइंग मैच होते हैं उसमें ही उसको तो डिस्क्वालीफाई कर दिया। तो ऐसी विसंगति क्यों है? उसका पहला कारण, वैसे तो चीन में आप जानते हैं साम्यवाद है, कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी, लेकिन चीन के समाज में इंडिविजुअलिज्म, इंडिविजुअलिज्म मतलब व्यक्तिवाद, वो ज़्यादा है कि घर में जो पुरुष सदस्य है उसकी जो कीमत निकाली जाएगी या उसको जितना सम्मान मिलेगा वो उसके इंडिविजुअल अकम्प्लिशमेंट पे डिपेंड करता है कि आपने बिजनेस में क्या किया, एजुकेशन में क्या किया, पबजी में आपका इंडिविजुअल स्कोर क्या है वगैरह। तो टीम बेस्ड चीज़ों को इतना मायने नहीं रखते। And as a result table tennis, badminton, gymnastic, shooting, judo, taekwondo, fencing, boxing, fencing मतलब वो तलवारबाजी, ये सब क्या है इंडिविजुअल, एक आदमी एक आदमी से लड़ रहा है, इस टाइप के Sports में ये लोग कई मेडल जीतते हैं चीन के पुरुष। लेकिन अगर टीम बेस्ड स्पोर्ट बनाओ आप, ये फुटबॉल, बास्केटबॉल वगैरह, तो खास जीतते नहीं, क्योंकि शायद वो टीम स्पिरिट की भावना कम है, एक दूसरे का पत्ता काटने की भावना ज़्यादा दिखती है। दूसरा कारण, चीन की सरकार जिन Sports में फंडिंग में पैसा देती थी उसमें भी टीम बेस्ड मेल Sports में शायद एक ज़माने में कम दिया था, इसलिए डेवलप हो नहीं पाया। तीसरा, जैसे ये भारत में अलग-अलग बिजनेस ग्रुप टी ट्वेंटी मैच और वो सब में आ रहे हैं, उसी तरह प्राइवेट सेक्टर चाइना के स्पोर्ट इवेंट्स में भी जाने की कोशिश कर रहा है, खासकर ये जैक मा और उसका अलीबाबा ग्रुप, कि हम भी कुछ टीम खरीदते हैं, कुछ स्टेडियम बनाते हैं वगैरह। लेकिन फिर उससे एक गलती हो गई कि उसने शी जिनपिंग का ईगो हर्ट कर दिया, तो अब चाइनीज से अभी उस पर इन्वेस्टिगेशन कर रही है, तो बाकी इंटरनेशनल कोई बड़े-बड़े फीफा वगैरह टाइप करना चाहते हैं तो वो भी डरते हैं इससे। So foreign collaboration becoming difficult. And lastly, चीन में टी ट्वेंटी टाइप की जो भी टूर्नामेंट होती होगी ये फुटबॉल, बास्केटबॉल, वॉलीबॉल में, वहाँ पर फॉरेन प्लेयर को ला के खिलवाया जाता है, तो लोकल प्लेयर का डेवलपमेंट हो नहीं रहा। ऐसा ही कुछ हमने आगे पढ़ा था, वो फुटबॉल में यूरोप में भी कुछ ऐसे ही प्रॉब्लम है कि साउथ अमेरिका और अफ्रीका के प्लेयर्स को ला के खिलवाते हैं, तो उनके जो प्योर अपने यूरोपियन होने चाहिए वो प्लेयर डेवलप नहीं हो रहे वगैरह वगैरह। हाँ, तो ये क्या Sports एज अ निबंध आप लिख रहे हैं तो उसमें team based sport, individual sport, indoor sport, outdoor sport और इन सब मुद्दों को देखते हुए कि आप भारत को आप में आपको कौन से पॉइंट पैरेलल या डिफरेंट लगते हैं वगैरह सब सोच विचार निबंध के लिए, इंटरव्यू के लिए। तो ये था शनिवार का न्यूज़पेपर।